दोस्तों, आपने अपनी जिंदगी में एक से बढ़कर एक लग्जरी बाथरूम देखे होंगे, लेकिन क्या कभी आपने गोल्डन बाथरूम देखा है जिसकी टॉयलेट सीट भी सोने की बनी हो? जी हाँ दोस्तों, दुनिया में एक से बढ़कर एक रईस पैदा हुए हैं जिनकी शान और शौकत देखकर आंखें चुंधिया जाती हैं। दुनिया में ऐसे कई लोग मौजूद हैं जिनके जूते चप्पल से लेकर मोबाइल के कवर तक सब कुछ सोने का बना होता है। दोस्तों, कई बड़े बड़े लोग एक से बढ़कर एक कुत्ते पालने का शौक रखते हैं, लेकिन दुनिया में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो कुत्ते नहीं बल्कि शेर पालते हैं। आप इन रईसजादों की लग्जरी का अंदाजा इसी बात से लगा सकते हैं कि इनकी ब्रेकफास्ट टेबल पर दुनिया भर से मंगाए हुए महंगे महंगे फ्रूट रखे होते हैं और किचन में दुनिया के सबसे महंगे शेफ इनका ब्रेकफास्ट तैयार कर रहे होते हैं। इन लोगों के गैराज में एक दो नहीं बल्कि सैकड़ों लग्जरी कारें रखी होती है जिनकी कीमत करोड़ों में होती है। ये लोग जब घर से निकलते हैं तो इनके बदन पर लाखों रुपए के कपड़े और करोड़ों रुपए की हैंड वॉच होती है। जब कोई भी इनकी स्पोर्ट कार को देखता है तो बस देखता ही रह जाता है। दोस्तों, आप में से कई लोग सोच रहे होंगे हम लंबी लंबी फेंक रहे हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दुनिया की सबसे अमीर सिटी में से एक एक Dubai के अंदर ऐसे कई अरबपति रहते हैं जिनके बच्चे ऐसी लग्जरी जिंदगी जीते हैं जिसकी कल्पना बड़े से बड़ा अमीर आदमी भी नहीं कर सकता। इन बच्चों की जिंदगी किसी जन्नत से कम नहीं है। ये लोग पैसे को पानी की तरह बहाते हैं। इनकी लग्जरी का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि इन बच्चों के एक दिन का खर्चा हजारों लाखों में नहीं बल्कि करोड़ों में आता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम कुछ ऐसे ही अमीर बच्चों के बारे में बताने वाले हैं जिनकी जिंदगी किसी खूबसूरत सपने की तरह लगती है। तो हमारे साथ अंत तक बने रहिए, क्योंकि हकीकत में ना सही लेकिन इस वीडियो को देखकर आपके सारे सपने पूरे हो जाएंगे। दोस्तों, टूरिस्ट प्लेस के मामले में Dubai का दुनिया में तीसरा नंबर आता है। देखते देखते पिछले कुछ सालों में Dubai दुनिया का सबसे लग्जरी शहर बन गया। एक ऐसा शहर जहां सैकड़ों साल पहले रेगिस्तान हुआ करता था, दूर दूर तक पानी की कोई उम्मीद ही नहीं थी। वहीं शहर आज इतना आगे निकल चुका है कि Dubai जब चाहे टेक्नोलॉजी की मदद से कृत्रिम वर्षा करा सकता है। और इतना ही नहीं, दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बुर्ज खलीफा भी Dubai के अंदर मौजूद है। दोस्तों, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि Dubai के अंदर दुनिया के सबसे ज्यादा अमीर आदमी रहते हैं। Dubai में कुल छब्बीस हजार मिलेनियर रहते हैं। अमीरी के मामले में Dubai दुनिया का दूसरा शहर है। दोस्तों, अगर देखा जाए तो भारत में केवल गिने चुने लोगों के पास फेरारी जैसी स्पोर्ट्स कार मौजूद है, लेकिन Dubai की सड़कों पर स्पोर्ट्स कार बहुत आम बात है। यहाँ की गली गली में स्पोर्ट कार मिल जाएगी। अब आप सोच रहे होंगे शायद यहाँ के सभी अरबपति अपने पास एक एक स्पोर्ट कार रखते होंगे, तो हम आपको बता दें Dubai में ऐसे कई अमीर बच्चे रहते हैं जिनके पास एक नहीं बल्कि सैकड़ों स्पोर्ट्स कार मौजूद है, जिनकी कीमत अरबों में है। इन रईस बच्चों को एक कार चलाने में मजा नहीं आता, बल्कि ये हर रोज नई स्पोर्ट्स कार चलाते हैं।
ये जब पार्टी करने जाते हैं तो इनकी शराब की बोतल की कीमत हजारों में नहीं बल्कि लाखों में होती है। और इतना ही नहीं, इन बच्चों की सुबह की शुरुआत ही पार्टी से होती है और रात भी पार्टी पर खत्म होती है। दोस्तों, अब सड़क पर जाती हुई इस गोल्डन कार को देखो जिसकी कीमत करोड़ों में है। इन बच्चों की शौक कितने बड़े हैं और इन्हें कई बार स्पोर्ट कार के कलर पसंद नहीं आते, इसलिए बच्चे करोड़ों रुपए खर्च करके कार को गोल्डन और डायमंड कलर में कस्टमाइज करवा कर एक नया लुक दिलवा देते हैं। दोस्तों, जहां एक तरफ भारत में बच्चों की स्कूलिंग खत्म होने पर उन्हें स्मार्टफोन गिफ्ट किया जाता है, वहीं दूसरी तरफ Dubai में स्कूल खत्म हो जाने के बाद बच्चों को लिमोजिन कार गिफ्ट की जाती है जिसकी कीमत करोड़ों में होती है। दोस्तों, अगर आपको कभी Dubai जाने का मौका मिले तो वहां के किसी बच्चे के जूते को जरूर देख लेना। शायद ही कभी कोई ऐसा बच्चा होगा जिसके जूतों की कीमत लाखों में नहीं होगी, वरना लग्जरी वहां के बच्चों के खून में दौड़ती है। अब आप माने या ना माने, लेकिन Dubai की हर लड़का लड़की की पॉकेट मनी लाखों में होती है। चलिए दोस्तों, अब हम आपको मिलवाते हैं दुनिया के सबसे रईस बच्चे रशीद बेलहासा से। इस बच्चे की लग्जरी का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि मात्र पंद्रह साल की उम्र में राशिद बेलहासा को उनकी पहली कार मिली थी। उसमें राशिद के पास कार का लाइसेंस भी नहीं था, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि राशिद बेलहासा के आसपास दो चार बॉडीगार्ड घूमते ही रहते हैं। दोस्तों, हम आपको बता दें, ये बच्चा किसी सेलिब्रिटी से कम नहीं है। दुनिया के बड़े बड़े सुपरस्टार इस बच्चे से मिलने जाते हैं, जिनमें शाहरुख खान और लियोन मेसी भी शामिल है। देखने पर यह बच्चा जितना मासूम लगता है, असल में उतना ही रईस है। जहां आमतौर पर लोग कोई नई दुकान या स्टोर खोलने पर अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को बुलाते हैं, वहीं इस बच्चे ने अपने एक स्टोर ओपनिंग पर बॉलीवुड के सुपरस्टार सलमान खान को बुलाया था। राशिद को जानवरों से काफी लगाव है और इसलिए उसने अपने घर के एक जानवर की दुनिया बना रखी है जिसमें पाँच सौ तरह के जानवर मौजूद है। राशिद को जूतों का बड़ा शौक है और इसलिए राशिद ने अपने घर पर जूतों का एक शोरूम खोल रखा है जिसमें केवल रशीद के लिए जूते रखे जाते हैं और इन जूतों की कुल कीमत सुनकर आप दांतों तले उंगलियां चबा लेंगे। दोस्तों, राशिद के सारे जूतों की कुल कीमत बारह करोड़ रुपए है। वैसे तो इस बच्चे के पास न जाने कितनी गाड़ियां मौजूद है, लेकिन रशीद के पास सबसे आइकॉनिक कार है बुगाटी वेरॉन, जिसकी कीमत है इक्कीस करोड़ रुपए। दोस्तों, Dubai के बच्चे छोटी मोटी दुकानों पर शॉपिंग करना पसंद नहीं करते। ये बच्चे बड़े बड़े लग्जरी मॉल में जाकर शॉपिंग करते हैं। यहाँ के लोगों को ब्रांडेड चीजें पहनना और खाना पसंद है। दोस्तों, कहा जाता है Dubai दुनिया का सबसे बड़ा गोल्डन मार्केट है। यहाँ पर ऐसा कोई घर नहीं होगा जिसमें कोई गोल्डन की चीज मौजूद ना हो। यहाँ तक कि Dubai की गोल्डन कॉफी और गोल्डन बर्गर भी पूरी दुनिया में मशहूर है। दोस्तों, Dubai शहर अपने आप में एक ब्रांड है। यहाँ के बच्चों को कुत्ते बिल्लियों के साथ बहुत कम देखा जाता है। Dubai के बच्चे तो शेर, तेंदुए और चीते पालना पसंद करते हैं।
दोस्तों, जहां एक तरफ आम इंसान अपनी छुट्टियां मनाने के लिए महीनों पहले प्लानिंग करता है और पैसे जोड़ना इकट्ठा करता है, लेकिन Dubai के बच्चे जब चाहें तब दुनिया के किसी भी कोने में छुट्टियां मनाने चले जाते हैं। इनका प्राइवेट जेट विमान रनवे पर हमेशा तैयार खड़ा रहता है और अगर आप कभी इनके प्राइवेट विमान को अंदर से देखोगे तो ये देखने में बिल्कुल फाइव स्टार होटल जैसा दिखता है, जहां ऐश और आराम की तमाम चीजें मौजूद रहती हैं। दोस्तों, आजकल ब्लॉगिंग का ज़माना है, जहां हर कोई अपनी पर्सनल लाइफ से लेकर प्रोफेशनल लाइफ को यूट्यूब या इंस्टाग्राम पर वीडियो के माध्यम से शेयर करता है। कहा जाता है Dubai के लोगों ने ही दुनिया को ब्लॉगिंग करना सिखाया। Dubai के अमीर बच्चे हर समय सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं और अपनी लग्जरी लाइफ को पूरी दुनिया के सामने दिखाते हैं। दोस्तों, ये तो Dubai के बच्चों की कहानी थी। सोचिए, जब बेटा इतना रईस है तो बाप कैसा होगा। दोस्तों, Dubai के प्रिंस का lifestyle देखकर आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। Dubai के प्रिंस इतने अमीर हैं कि उन्हें जो चीज़ पसंद आ जाती है वो उसे तुरंत खरीद लेते हैं। Dubai के प्रिंस के पास ऐसी ऐसी गाड़ियां मौजूद है जो धरती पर तूफान की तरह चल सकती है और पानी में दौड़ सकती हैं। जी हाँ दोस्तों, Dubai के प्रिंस के पास दुनिया की सबसे महंगी और लग्जरी गाड़ियों का एक लंबा कलेक्शन है। इनके परिवार में सौ से अधिक लग्जरी गाड़ियां मौजूद है। Dubai के प्रिंस दुनिया के उन चुनिंदा लोगों में से हैं जिनके पास खुद का समुद्री जहाज और एरोप्लेन मौजूद है और इस जहाज की कीमत तीन हजार करोड़ रुपए से भी ज्यादा है। इस जहाज में बैठने पर आपको ऐसा लगेगा जैसे आप किसी फाइव स्टार होटल में सफर कर रहे हो। Dubai के प्रिंस को बहुत ही जिंदा दिल आदमी कहा जाता है। ये इंसान किसी की भी मदद करने में पीछे नहीं हटता। कुछ साल पहले एक आदमी ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट डाली थी और उसने लिखा था कि उसके पास अपने बेटे के कैंसर का इलाज कराने के पैसे नहीं हैं। और फिर क्या था, Dubai के प्रिंस ने उसे तुरंत पैसे दे दिए और उसके बेटे के कैंसर का इलाज हो गया। Dubai के प्रिंस लाखों में नहीं बल्कि करोड़ों में डोनेशन करते हैं। दोस्तों, इसके अलावा भी Dubai में ऐसे कई सारे लोग रहते हैं जिनका घर किसी सेवन स्टार होटल से कम नहीं है और इन लोगों की सुबह घर की छत पर बने लग्जरी स्विमिंग पूल से होती है। दोस्तों, कहा जाता है Dubai की मिट्टी भी आजकल सोने के भाव में बिकने लगी है, इसलिए दुनिया के बड़े बड़े सेलिब्रिटी और अमीर लोग अपनी छुट्टियां मनाने Dubai जरूर आते हैं। दोस्तों, अब तो आप समझ ही गए होंगे कि Dubai की धरती अमीरों को पैदा करने के लिए जानी जाती है। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगर आपको भी Dubai के बारे में जानकर अच्छा लगा तो हमें कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।